आरोग्य अंक में स्वस्थ तन एवं स्वस्थ मन। मन को प्रसन्न एवं स्वस्थ रखने का पहला उपाय है शरीर को स्वस्थ रखना। शरीर वह रथ है जिस पर बैठ करके जीवन की यात्रा करनी होती है। शरीर एक चलता फिरता देव मंदिर है, जिसे स्वयं भगवान अपनी विभूतियों के साथ विराजते हैं। अतः मन की निर्मलता और बुद्धि की शुद्धता का साधन शरीर से प्रारंभ होता है। शरीर तो एक साधन मात्र है, जिसकी सहायता से परम साध्य को प्राप्त करने के लिए योग, तप, जप आदि किया जाता है। इस साधन रूपी शरीर को स्वस्थ और पवित्र रखने से ही योग की शुरुआत होती है। मांसाहार, शराब, धूम्रपान आदि ये सभी रोगों की जड़ हैं। सात्विक भोजन से रक्त शुद्ध रहता है, तामसी भोजन से शरीर आलसी और रोगी रहता है। सात्विक भोजन से गरीबी भी दूर रहती है और जीवन में संतोष और प्रसन्नता आती है। अमीर आदमी अब यदि व्यसनों में फंसा रहे, तामसी वृत्ति रखे तो दरिद्रता सह जाएगी। अपनी वृत्तियों की संतुष्टि के लिए वह पाप करेगा, धोखा देगा और फलस्वरूप दुख का भागी होगा। दुख नाना प्रकार के रोगों के रूप में भी कष्ट देता है। प्रकृति के निकट रहो, शुद्ध मिट्टी में भी औषधि के गुण हैं। बच्चों का शुद्ध मिट्टी में खेलना बुरा नहीं है। नेत्र ज्योति की रक्षा के लिए सेरे नंगे पाँव घास पर टहलो। दर्द के स्थान पर किसी के दाहिने पैर का अंगूठा लगवाओ तो आराम पहुंचेगा। दाहिने पांव के अंगूठे से विद्युत तरंगें विशेष रूप से प्रवाहित होती हैं, इसलिए महान पुरुषों का चरणामृत लिया जाता है। आसनों की सिद्धि से शरीर निरोग रहता है। बद्ध पद्मासन स्वस्थ के लिए लाभप्रद है। सूर्य की किरणों में औषधि के प्रचुर गुण हैं। पहले समय में कुएँ चौड़े होते थे, जिससे सूर्य तथा चंद्रमा की किरणें पानी तक पहुँच सकें। जिस पानी या भोजन पर सूर्य अथवा चंद्रमा की किरणें पड़ेंगी, वह अपेक्षाकृत अधिक स्वादिष्ट और मीठा होगा। भोजन या दूध दही तब सेवन करें जब दायां स्वर चल रहा हो।
जल ग्रहण करने के समय बायां स्वर चलना चाहिए। इसके विपरीत आचरण से काया रोगी होती है। दाहिने स्वर भोजन करें, बाएँ पीवे नीर, ऐसा संयम जब करें, सुखी रहे शरीर। बाएँ सर भोजन करें, दाहिने पिए नीर, दस दिन भूला यो करें, पावे रोग शरीर। सात्विक भोजन पान से और सादे वस्त्र धारण करने से बुद्धि शुद्ध होती है। सात्विक जीवन से शांति मिलती है, तामसिक जीवन से बेचैनी रहती है, उद्वेग रहता है तथा जलन और ईर्ष्या होती है। इसी कारण बीड़ी, सिगरेट आदि मादक वस्तुओं का उपयोग नहीं करना चाहिए। इससे वृत्तियाँ तामसिक होती हैं, इनके सेवन से बुरी आदतें पड़ जाती हैं। तंबाकू खाने पीने से तेज नष्ट हो जाता है। कहा जाता है कि युद्ध में कामधेनु के कान कटने से जहाँ रक्त गिरा वहीं तंबाकू उगा और पनपा। अतः मादक द्रव्यों के सेवन से आरोग्य कामी मनुष्य को सदा बचना चाहिए। स्वस्थ विचार स्वस्थ मन से उत्पन्न होता है। स्वस्थ मन स्वस्थ शरीर में रहता है और उसी का शरीर स्वस्थ रहता है, जिसकी इंद्रियाँ अपने वश में हैं। इंद्रियों को वश में रखने के लिए प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में जग करके परमात्मा का एक घंटा नियम से ध्यान किया जाए तो कल्याण अवश्य होगा।